प्रश्न एक, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। प्रश्न एक का पहला है, चूंकि चूंकि तीन सौ चौदह गुना पचासी बराबर छब्बीस हजार छः सौ नब्बे, अतः तीन दशमलव एक चार गुना आठ दशमलव पाँच बराबर कितना होगा, ये पूछ रहा है। तो तीन सौ चौदह गुना पचासी दिया हुआ है छब्बीस हज़ार छः सौ नब्बे, यानी तीन सौ चौदह को पचासी से गुना करने पे कितना आता है, छब्बीस हज़ार छः सौ नब्बे। तो तीन दशमलव एक चार और आठ दशमलव पाँच को गुना करने पे कितना आएगा, तो देखिए दशमलव के बाद दो अंक है यहाँ पे, और यहाँ पे दशमलव के बाद एक अंक है, तो दोनों मिल करके क्या हो गया, तीन अंक दशमलव के बाद। तो दशमलव के बाद दो अंक है, इसमें दशमलव के बाद एक अंक है, तो दोनों मिल करके दशमलव के बाद तीन अंक होना चाहिए अगर ये दोनों को गुना करेंगे तो। तो देखिए, तो छब्बीस दशमलव छः नौ शून्य, छब्बीस दशमलव छः नौ शून्य होगा ये दोनों को गुना करने पे। कैसे, तो तीन सौ चौदह को पचासी से गुना करने पे कितना आ रहा है, छब्बीस हज़ार छः सौ नब्बे, लेकिन यहाँ पे तीन दशमलव एक चार है और आठ दशमलव पाँच है, यानी दशमलव के बाद दो अंक है, दशमलव के बाद एक अंक है, तो इसके गुणनफल में दशमलव के बाद तीन अंक होना चाहिए। तो तीन दाईं ओर से तीन अंक के पहले दशमलव दे देंगे, यानी छः के पहले, ठीक है। यहाँ पे देखिए दशमलव के बाद तीन अंक, तो छब्बीस दशमलव छः नौ शून्य इसका उत्तर होगा। दूसरा, चूंकि चूंकि तिरसठ गुना अठासी, तिरसठ गुना अठासी बराबर पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस, तिरसठ गुना अठासी बराबर कितना आ रहा है, पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस, अतः शून्य दशमलव शून्य छः तीन गुना शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ आठ बराबर कितना होगा।
तो तिरसठ को अट्ठासी से गुना करने पे कितना आ रहा है? पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस। तो शून्य दशमलव शून्य छः तीन गुना शून्य दशमलव शून्य शून्य आठ आठ को गुना करने पे कितना आएगा? तो देखिए दशमलव के बाद तीन अंक है और दशमलव के बाद चार अंक है, तो चार तीन सात अंक हो गया। ठीक है, दशमलव के बाद तीन अंक है, दशमलव के बाद चार अंक है, तो चार तीन सात अंक, यानी यहाँ पे तो चार ही अंक है। तो क्या करेंगे, इसके पहले तीन शून्य और लगाएंगे, फिर लिख देंगे पाँच हज़ार पाँच सौ चौवालीस। ठीक है, तो शून्य दशमलव शून्य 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 पाँच पाँच चार चार, चार अंक था। देखिए ये दोनों को गुना करने पे, तो इसके आगे तीन शून्य और लगा देंगे, पाँच पाँच चार चार के आगे तीन शून्य और लगा देंगे तो सात अंक हो गया। तो दशमलव के बाद सात अंक होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे दशमलव के बाद तीन अंक है, दशमलव के बाद चार अंक है, तो चार तीन कितना हो गया सात, यानी दशमलव के बाद सात अंक होना चाहिए, इसीलिए तीन शून्य और पहले लगाएंगे और दशमलव देंगे, और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो शून्य दशमलव शून्य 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 पाँच पाँच चार चार इसका उत्तर होगा। क्योंकि संख्या तो वही है, देखिए तिरसठ यहाँ भी है, तिरसठ यहाँ भी है, बस शून्य और दशमलव लगा हुआ है, तो इसी को लिख देंगे और उसके पहले तीन शून्य देंगे और फिर उसके पहले दशमलव और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है। तीसरा, तीसरा में है चूंकि, चूंकि दो सौ तैंतालीस गुना तीन सौ पचास बराबर पचासी हजार पचास। दो सौ तैंतालीस को तीन सौ पचास से गुना करने पे कितना, दो सौ तैंतालीस को तीन सौ पचास से गुना करेंगे तो कितना आएगा, पचासी हज़ार पचास। अतः शून्य दशमलव दो चार तीन गुना तीन दशमलव पाँच शून्य बराबर कितना होगा? तो देखिए दो सौ तैंतालीस को तीन सौ पचास से गुना करने पे कितना आ रहा है, पचासी हज़ार पचास। तो शून्य दशमलव दो चार तीन और तीन दशमलव पाँच शून्य को गुना करेंगे तो कितना आएगा, तो दशमलव के बाद तीन अंक है यहाँ पे, यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक है, तो तीन दो हो गया पाँच, यानी दशमलव के बाद पाँच अंक होना चाहिए। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, यानी बस लिख देंगे शून्य दशमलव आठ पाँच शून्य पाँच शून्य, यानी ये पाँच अंक है तो इसके पहले दशमलव दे देंगे आठ के पहले, फिर दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो शून्य दशमलव आठ पाँच शून्य पाँच शून्य इसका उत्तर होगा। तो दो सौ तैंतालीस गुना तीन सौ पचास बराबर आ गया पचासी हज़ार पचास। अब यहाँ भी देखिए दो सौ तैंतालीस और तीन सौ पचास है, बस दशमलव लगा हुआ है, तो दशमलव के बाद तीन अंक है, यहाँ पे दशमलव के बाद दो अंक है, तो तीन और दो मिलके पाँच हो गया, यानी दशमलव के बाद पाँच अंक होना चाहिए। तो आठ के पहले दशमलव दे देंगे, यानी शून्य दशमलव आठ पाँच शून्य पाँच शून्य इसका उत्तर होगा। चौथा, चूँकि छब्बीस गुना अड़तीस गुना छियालीस बराबर पैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस, छब्बीस गुना अड़तीस गुना छियालीस बराबर कितना कितना आएगा? पैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस, यानी ये तीनों को गुना करने पे पैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस आएगा। ठीक है, अतः क्या पूछ रहा है, दो दशमलव छः गुना शून्य दशमलव तीन आठ गुना चार दशमलव छः बराबर, तो छब्बीस गुना अड़तीस गुना छियालीस बराबर आ रहा है पैंतालीस हज़ार चार सौ अड़तालीस, तो दो दशमलव छः गुना शून्य दशमलव तीन आठ गुना चार दशमलव छः कितना आएगा? तो देखिए छब्बीस गुना अड़तीस गुना छियालीस, यहाँ भी है छब्बीस गुना अड़तीस गुना छियालीस, बस दशमलव लगा हुआ है, तो दशमलव के बाद एक अंक है यहाँ पे, दशमलव के बाद दो अंक है और दशमलव के बाद एक अंक है, तो सबको जोड़ेंगे, दशमलव के बाद एक अंक, दशमलव के बाद दो अंक, तो दो एक तीन हो गया, तीन एक चार, यानी दशमलव के बाद चार अंक होना चाहिए। तो एक दो तीन चार इधर से गिनेंगे, एक दो तीन चार, यानी पाँच के पहले दशमलव होगा, यानी चार दशमलव पाँच चार चार आठ। इसका उत्तर क्या आएगा? चार दशमलव पाँच चार चार आठ। तो इस तरह से प्रश्न एक हल करेंगे।